क्षेत्र में स्थित बान माता शक्तिपीठ लकवा पीड़ित रोगियों के लिए आस्था का केंद्र है, जहां लकवा के रोगी आकर माता के चरणों में स्वस्थ होने की कामना करते हैं। माता के चरणों में रहने से रोगी तैयार होकर जाते हैं। वहां से ठीक होकर जाने वाले लोगों के मुंह से सुनने में आता है बान माता के प्रति आस्था एवं विश्वास तथा वहां की शुद्ध हवा एवं पानी से वहां कुछ समय रहने मात्र से लकवा पीड़ित रोगी ठीक होकर जाते हैं। क्षेत्रीय लोगों की मातृशक्ति बान माता गोवटा माता के प्रति प्रगाढ़ आस्था यह बान माता शक्तिपीठ मांडलगढ़ तहसील में स्थित है। यहाँ लकवा पीड़ित रोगियों के लिए आवास एवं भोजन व्यवस्था भी है। इस शक्तिपीठ की तराई में गोवटा बांध स्थित है, जिससे क्षेत्र की फसलें सिंचित होती हैं। हरियाली से आच्छादित मनमोहक छटाओं का आनंद लेने, पिकनिक मनाने एवं बांध के पानी के झरनों का आनंद लेने वर्षा काल में दूर दूर से लोग आते हैं। धार्मिक आस्था का केंद्र गोवटा माता की प्रतिमा का उद्गम स्थल बांध क्षेत्र है। बांध बनाने से पहले प्रतिमाओं को बांध से निकालकर ऊपर स्थापित किया जाना बताया जाता है। यह मातृ शक्तिपीठ गोवटा माता बान माता कलयुग में दुखिया न सुखिया करने वाले साबित हो रही है।